मैं युगाटिडी से बताना चाहता हूँ कि आप अगर जो भी जिसी भी चीज का उप्योग करना चाहते हैं ना उसका सब उप्योग करो कम से कम उप्योग करके ज्यादा से ज्यादा अगर उनाफ आपको मिलता होगा ना तो ऐसी चीजों का वाफर किया करो कि जो चीजे भगवार की साधना में, भगवार की बंते में अर्चने ना पैटा करते हैं, ले तो छूरी हाथ में दे देते हैं, जैसे हम बच्चों के हाथ में छूर देते हैं, बच्चा जवरस्ती छीन लेता है, और छीन कर छूर देते हैं, हम उसके हाथ में नहीं देना चा पढ़ाई के इसका उप्यों करो, बग्मार का भुजन सुनने के इसका उप्यों करो, ना कि इंटरनेट के मात्यम से हम क्या कराइगे, अपने आपको खोते जागे, आपको भूलते जागे, और इससा भूलते समय हमें ध्यान के रिकना चाहिए कि परविश्वर की वक्ति, पर इससे समझे को काटा जाता है, एक छुर से मनुष्य को भी काटा जाता है, ये तो हमारी सोच है कि हम कैसा करना चाहिए, और इसलिए हमें सोच कर से चलना चाहिए, कि हम इस युवाकरी को कैसे बदल सकते हैं, इनकी विचारों में हमें बतला उना चाहिए, इनकी आचारों म इसलिए एक सुर्दिस्त्र में उतहार रवायाक प्रमा की ना करा में चाहिए हो, शास्ट्र ने बता है, शास्त्र में बता है गुरु प्रतिति है शास्ट्र प्रतिती इसी चार प्रतिती गोली बही हो जा है आकाकेसा नाम की माता थी, उनका राब्दयव नाम का पुत्र था, उसने सन्यास ले अच्रण करता था। स्वामी जी के बता हो है मार्ग पर वो जैसे तैसे चलता था, लेपन माता जो थी बड़े दुखे थी, वो बुली मेरा पुत्र बड़ा ही बैया के कर रहा है। यह नेखता है और उनेएख एससे मी करता मेरेको इछ आगे एक पार इसे मैं पेड़ा के भोजन खिला। वह अपने पुत्र से बोलती है। कि मैं तो दनीग मैं पीलगादि ड़ड़न डालती हूँ उबले नहीं। मैं तो आपने सवामी जी के बता जो बथा गुशा गा जो दाए वी मानथ पर चलूँगा। मैं तेरे नहीं सुनुझा। EU नहीं के विफी सुनते आगा नहीं। मेरी आज की मता नहीं है। तो प्लाश मता नहीं है। उससे राण नहीं गया, उसनी जाकर आचारीजी से बोल गया, कि भई देखो, ये मेरा बेटा तो मेरा सुनता है नहीं, ऐसा करतो, मैं आपको दर्वेटे डालती हूं भोजन के लिए, आप आते समय उसकूर भी साथ लेया, आचारीजी बताए हुए समय पर उनके भोजन के ल आचारीजी बता देखिये, आपको तो पता है, मैं अपने वीजी मार्ट पर चलता हूं, फ्वामी जी ने जो मार्ट को दते इस पर चलता हूं, आप मुझे ना रूकर तो अच्छा है और इसलिए उन्होंने आचारेजी को बता दिया मैं आपकी बात नहीं का लूगा लेकिन आपकी बात मानूंगा भी नहीं धिर आचारेजी ने उनका हाथ पकड़कर जबर दसी से ठाली में से भूजर कई ग्रास निकालकर उनके हुख म अच्छा लेकिन उन्हें ने क्या किया आचारेजी का हाथ पकड़के उससे थोड़ा सा घास निकालकर अपने मुख में डाल दिया बोले आचारेजी अब बस यह क्योंगा मैंने आपका भुजर का ग्रास मिसे का पसाद में इस्विकार कर लिया है ये सुक्त का अदंद मैं अचारेजी अब आप मुझे बताएं मैं आप की सुनूं या हिश्वर की सुनूं किस की सुनूं मैं तुझारेजी ने का अवरे श्ञांति के साथ कि वेटा तुझ भगवान की सुनूं डाल तो मुझे से मेरा व्यकैर व्युक्ता होगा। ुपुषर रहा है तू ज़ो चल रहा है तु जो कर रहा है हुँ न ही जो चल रहा है और भगवान कि आज़िया में थे ख्यों दिन से हने अपन्य ने Sat securities ने CAPS आचारजी को बड़ा प्रक्संटोश हुआ, ये सुख का आनिदा है। अपने गुरु के साथ, अपने मारत के साथ इस प्रकार करण प्रसन्दा का वातावन तयार करते। ये प्रसन्दा का है जो मुनदर में बड़ा अजीव काम करता है। जिसमें हमारे करम नाठीम के असरी जसकोड़ाज वोटे जात है, बड़ शिफाजाज अगर शिफारीस होदा तो नौकरी वर नभर, भंग वर्याज भूला को तो घंवान के घर में भी जगा भूल जाती है। तो हमें भी ऐसी शिफारीस हमारे साथ रखनी चाहिए और यह सब साधू संतों की की शिफारीस अगर हमारे साथ में रहे तो हमारा जीवन भी इस तरह से ख़गा खुला रहेदा और इसने, इनकी शिफार्स हम कैसे कर सकते हुआ ये शिफार्स पत्रमिलमिने हमें क्या करके चाहिए हमें साधन की प्रसनता जोड़नी चाहिए इस्वर नाही तेने मर्द जोड़ावा वसोचिने नाये बंधर तोड़ावे जिसको असनिधान में इश्वर जोड़ना नहीं आता उसने मार्व को जोड़ना चाहिए साधन को जोड़ना चाहिए स्थान प्रसार पिक्षु वासनी इस चतुरवीर साधन के साथ गर्म चलेंगे न तो यका यक इश्वर की प्रसनता हमारे साथ होगे और इस इश्वर की प्रसन्नता के साथ हम चलेंगे तो हमें इश्वर की प्राप्ति करने में बड़ी आसानी प्राप्त होगी सब मुश्किलिया दूर हो जाएंगी, सब अरचने दूर हो जाएंगी आज में आपको दो बाते बता हुए है मैं जो कर रहा हूँ मैं जो अरुभवना करना हूँ वो अरुभवन ने आपको मता गया है कि ऐसी चतुरवी साधर की प्रसनता हमारे जीवन में होना तो हमारी नईया याता यात पार हो सकते हैं बिना जिजक के, बिना किसी कष्ट के हम इस परवेश और भार्व को याता प्राप्त कर सकते हैं आचारी श्री बाबाजी की सेवा में आज में यह जो सेवा की हैं आप सब मेरे से मुज़ुग हो, मेरे से बड़े हो आप सब छोटों की बाते सुनना अच्छा नहीं लगता लेकिन क्या करें, धर्म है यह ऐसा धर्मे गुरु नवे, धर्म शिश्य नवे धर्म अतोची गुरु, धर्म अतोची शिश्य इस धर्म की रहा पर हम चल रहा हैं इतनी एक घंटे से आपने मेरा यह प्रवचन सुना वस्तलिक, पुरी तरह से जो प्रवचन का दान है मैं आपको नहीं दे सका कब तो मैं हूँ, आप सब तो विजी से भरे हुए हैं मुझसे ज्यादा अमदाप तो आप लोगों को हैं मुझसे ज्यादा देवे तो आप उन सब के पास हैं मैं तो ठहरा बार में शूँ, लेकिन मुझे बर्मेश्वर की इतनी पता नहीं है जितना पता आप सब लोगों कोने, आप सब तो ग्याद के मारत पर चलने वाले हों मैंने तो खाली छड़ी का काम किया है, छड़ी का काम आपके साथ चलता रहा, आपके साथ बैठा, ठोड़ी जोचाथ बाते की और चाहूंगा कि आप सब के साथ अभी रजावन्दी लेकर मैं अपना प्रवचनी खतल कर दूँ मुझसे कुछ बोलते बोलते कुछ चुक भूल हो गई हों तो आप सभी मुझे, मैं बाबा ऐसी प्रांतरा करता हूँ, आपके बड़े अधिकरणों के सामने ऐसी बाते करना अच्छी बात नहीं है, तैकि फिर भी मैं आप सब के माभी मांकर आप सब सिक्षमा चाहता हूँ, कि आप सब मुझे जोबी चुक चुक हो, वो मेरी जोड जो अच्छा है, वो आप सब अपने साथ ने जाओ, ताकि आपके मुक्षमार्वे पर आपके रहा पर आपको उप्यों भी पड़े, और इसी साथ मैं अपना प्रमजनी सामत करता हूँ,